नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो जीडी कॉमर्स और मेरे पास काफ़ी बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि उनको आंसर शीट का नहीं पता, कैसी उनको आंसर शीट लेनी है, कहाँ से मिलेगी और उसका साइज कैसे करना है, कितना साइज होगा आंसर शीट का, कितने आपको पेज भरने हैं, कितने आपको पेज लिखने हैं, बीस या चालीस, दोनों साइड लिखना है या एक साइड लिखना है, जितने भी आपके क्वेश्चन हैं आंसर शीट से रिलेटेड वो सब के सब इस वीडियो से क्लियर हो जाएंगे। और साथ ही साथ दोस्तों, मैंने आंसर शीट के बारे में Kurukshetra University के एक बहुत ही सीनियर प्रोफेसर हैं, उनसे पूछा है, डिपार्टमेंट में है वो Kurukshetra University के, उनसे मैंने पूछा है व्हाट्सएप पे, तो वो प्रूफ भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा ही ज़्यादा, क्योंकि बहुत ही बच्चों को परेशानी हो रही है, और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आंसर शीट को लेकर बहुत से बच्चे हैं जो उलझन में हैं, उनको डाउट है कि कौन सी आंसर शीट लेनी है, कहाँ से मिलेगी। तो जो आंसर शीट है वो आपको बुक सेलर से मिलेगी, आपको ए फोर साइज की आंसर शीट दे देगा, ठीक है। और दूसरा पॉइंट, आप लाइनिंग वाली भी यूज़ कर सकते हो और प्लेन पेज भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन ए फोर साइज होना चाहिए उसका। PDF कैसे बनानी है, उसका साइज कैसे कम होगा, अगर साइज ज़्यादा हो जाता है, एम बी ज़्यादा हो जाती है उसकी, तो वो कैसे कम होगी, क्योंकि जीमेल पर ज़्यादा एम बी जो है अगर आपकी PDF की हो जाती है तो वो लेट जाएगी और आपको टाइम लगेगा अपना जो आंसर शीट है वो सबमिट करवाने में। इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है PDF कैसे बनाते हैं, उसको आप देख लीजिएगा, उसमें PDF से रिलेटेड पूरी जानकारी है। जो आपका फर्स्ट पेज होगा उस पर आपको लिखना है university roll number in figure in word, clear. Second आपका नाम, class, semester, code of paper, जो आपका कोड ऑफ पेपर होगा, साइन आपके यहाँ पर, और टोटल पेज आपने कितने लिखे हैं, कितनी शीट भरी है आपने वो लिखना है, और साथ ही साथ नेम ऑफ पेपर, आपका जो पेपर है वो क्या है, और डेट, किस तारीख को आपका पेपर है। और जो फर्स्ट पेज होगा उस पर आपको पेज का जो नंबर है वो भी लिखना है कि ये फर्स्ट पेज है, क्लियर। तो फर्स्ट पेज आप लिख लोगे तो आपको फर्स्ट पेज पर यहाँ पर सिग्नेचर नहीं करने, आप कर भी सकते हो क्योंकि लेकिन आपके जो यहाँ पर पहले ही सिग्नेचर हो चुके हैं फर्स्ट पेज पर, तो आपको फर्स्ट पेज पर सिग्नेचर करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी आप कर देना। और दूसरी बात, जो आपका दूसरा पेज होगा उस पर आपको पेज नंबर लिखना है और साथ ही साथ कोड ऑफ पेपर लिखना है और साथ ही साथ रोल नंबर लिखना है इन फिगर, क्लियर। और जो नेक्स्ट पेज होंगे आपके जितने भी, सेकंड पेज, थर्ड पेज, उस पर आपको सिग्नेचर भी करने हैं पेज के लास्ट में, क्लियर।
और जो आपकी आंसर शीट है उसके आपको 20 पेज भरने हैं अगर आप वन साइडेड पेज यूज़ करते हो। अगर आप डबल साइडेड पेज यूज़ करते हो तो आपको 10 पेज भरने होंगे। अगर आप दोनों तरफ लिखते हो तो 10 पेज आपको भरने होंगे। इसकी मैंने जानकारी Kurukshetra University के बहुत ही सीनियर प्रोफेसर हैं उनसे ली है। मैंने व्हाट्सएप पर उनसे कांटेक्ट किया है, उन्होंने मेरे को जवाब दिया है। ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये, ये देखिए वो स्क्रीनशॉट जिसमें मैंने उनसे पूछा है कि हमको आंसर बुक का जो है समझ नहीं आ रहा, क्या आप हमको बता सकते हो कि जो पेज हैं वो कैसे काउंट किए जाएंगे। तो उन्होंने मेरे को बताया कि सिंगल साइड जो पेज हैं वो काउंट किए जाएंगे और आपको हर एक पेज पर वन टू थ्री ऐसे आपको हर एक पेज पर पेज नंबर लिखने हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि जिस भी स्टूडेंट को डाउट हो आंसर शीट से रिलेटेड। मैंने सभी क्वेश्चन जो है इसमें कवर अप कर लिए हैं। अगर आपको फिर भी कुछ लगता है कि कोई आंसर नहीं मिला आपको तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद, जय हिंद।